तो यह वाला वीडियो नीट 2021 आपका कल मॉक टेस्ट संडे और मैं आपको इस वाले वीडियो में बताना चाहता था आपको फिर्फ पैन पेपर OMR format में अटेम्ट करना है क्योंकि नीट का एक्जाम पैन पेपर OMR format में होगा ऑनलाइन फॉर्मैट में नहीं होगा पैन पेपर OMR format का मतलब क्या होता है जब आप वनेटी क्वेशन वनेटी मिनिट में अटेम्ट करते हैं तो इस वनेटी मिनिट में से आपके 15-20 मिनट OMR bubbling में जाएंगे OMR bubbling कितना अच्छा वाड़ है bubbling है ना तो आपको वनेटी क्वेशन के लिए एक्चुली करी 165 मिनिट सी मिलते हैं इस चीज की प्रैक्टिस अभी होना ज़रूरी है मैं आपको बता कि पैन पेपर OMR format में कैसे अटेंट करना है पर जो हम कैश प्राइस दे होंगे यह हमारा तरीका आपको बताने का कि प्लीज पैन पेपर OMR format में लिखो हमें बहुत मैनत लगी थी इस वाले format को online बनाने में हमारी सिर्फ यह test series जिसमें option available होता है का इस प्लीज से यूज कर लिजे ठीक है और कल cash prize top 20 students को नहीं होगा ज्यादा बच्चों को देना च चीज यह समझ लीजे pen paper OMR format में सिर्फ आप website पे कर सकते हैं एप पे नहीं कर सकते एप पर PDF डाउनलोड नहीं कर सकते हैं तो आपको website पर आना पड़ेगा यदि आपने test series जॉइन किया है अचीवर कोर्स जॉइन किया है लिंक उनका वीडियो के description में test series और अचीवर कोर्स क तो आपके पास दोनों का access मिलता है आपको website का भी access मिलता है एप का भी access मिलता है pen paper OMR format सिर्फ website पे अवेलिबल है कैसे जाएंगे आप देखिए course content में गए या menu पर जाके course content में गए यह देखो पांचवे नंबर पर टेस्ट दिखाई दे रहे हैं टेस्ट पर गए ठीक है यह दूसरा बटन है नीट पर टेस्ट सिरीज इस पर गए अब नीचे आईए है ना यह अगला वाला टेस्ट दिखाई दे रहा है 30 में को लाइब होगा कल देड़ बजे टेस्ट लाइब हो जाएगा आपको आठ पर तक सब्मिट करना है यदि आप cash price के लिए eligible होना चाहत यहां से PDF डाउनलोड कर लेंगे sample OMR sheet आप यहांसे download कर सकता है मैंने यह sample OMR sheet नीट प्रेप के टेलिग्राम चैनल पर भी डाल दिया है डाउनलोड कर लिजे और प्रिंट आउट ले लिजे अभी आपके पास पहले के प्रिंट आउट नहीं पड़े हैं बाहर नहीं जा सकते हैं लॉक्डाउन वगरा लगा हुआ है पेपर पे लिख लिजे चॉइस उसम एक्जाम का प्रिंट आउट नहीं ले पाते फोन पर लाप्टॉप पर खोल लीजे एक्जाम को और उसके बाद रफशीट ले लिजे और उसमें अटेम्ट करिए और बबलिंग करनी है ठीक है उसके बाद जब आपने बबलिंग कर दी तो देखिए क्या है लिख देता हू है एंड फिल ओम और सब्सक्राइब तीन घंटे के बाद आफ्टर थ्री आवर्स आफ्टर थ्री आवर्स ठीक है जब आपका तीन घंटा खतम हो गया मौकत इसका आप इस वाले ऑप्शन पर आएंगे फिल ओम और पर और क्या करेंगे एक बार दिखा देता हूं इस पर क् बबल भरा था अब वह आप इसको यहां पर आके अपडेट कर लेंगे हैं ठीक है कि यह सारे बबल भर लेंगे से calculate score करेंगे यह बोलेगा score देखना चाहते हो बुला हाँ है आपको score 8 बजे दिखाई देगा यह पहले टाइस जा चुका है तो आपको बोल देगा कि 8 बजे वापस आके देख लेना स्कोर और अब यहां पर इस सरे से फिर स्कोर दिखाई देजाए गा व्यूवल आंसर्स साके देख लेना अटेंप्ट ना पर जाओंगे व्यू स्कूर पर जाके वापिस आ जाएगा हूफ लिए आप लोग को समझें आ गया को बहुत बार मैंने आपको यह वाली चीज़ बताइए पैन पेपर ओमर फॉर्माट में ही आपको टैसे नहीं यह पैन पेपर में नहीं करना ठीक है कल मैं आपका लाइज सेशन भी करूंगा कि 130 मैंने लिखा 145 15 मिनट पहले हैं तो एक पर इसे ठीक कर देता हूं 145 पीम पर ठीक है जैसे हम रेगुलर ली करते थे आपको कुछ बेसिक चीज़े जो होती है जो मैं बार बार रिपीट करता हूं उन्हे है टैस्ट अटेम्ट करना है आप फुल से लेबस टेस्क लिखने के लिए रएडी नहीं है पार्ट अलिकली जstes लिचे और उसके बाद एक्जाम में जाएंगे बिल्कुल ऐसा लगेगा कि जाने पेचाने महौल में तो टेस्ट लिखना है पैन पेपर OMR format में लिखना है और मैं आप से कल 145 पीम पे मिलूंगा और एक सुडेंट